अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को टेंथ क्लास के दरख्शा के किताब से चैप्टर नंबर फाइव पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है ashiyana. देखिए, ashiyana का मतलब होता है घर, और इस चैप्टर में बहुत ही इंटरेस्टिंग और मज़ेदार कहानी बताई गई है। मतलब ये जो ashiyana नाम का कहानी है ना, ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है और इस वीडियो में आप लोगों को बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। और इतना तो आप लोगों को मालूम चल ही गया है कि ये जो चैप्टर है एक अफसाना है। ashiyana में बोल दी कि इसमें कहानी बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार है, तो कहानी से सुनकर आप लोग को क्या लग रहा है कि ये जो ashiyana नाम का चैप्टर है ये एक अफसाना है। कहानी को ही अफसाना कहते हैं, तो ये एक अफसाना है, याद रखिएगा। और इस अफसाना के लिखने वाले यानी कि ashiyana नाम के इस चैप्टर के लेखक मुसन्निफ़ है nigar azim। Nigar azim जो कि एक औरत है, ख़ातून है, वो इस ashiyana नाम के कहानी को लिखी है। आप इनका इमेज भी देख सकते हैं, यूट्यूब और गूगल पर अवेलेबल है। सर्च करेंगे इमेज ऑफ nigar azim तो आ जाएगा, या फिर इनका लाइव कन्वर्सेशन भी देख सकते हैं। ये एक रिपोर्टर के साथ की थी आज से एक दो साल पहले, तो आप सर्च करेंगे ना यूट्यूब या फिर गूगल के ज़रिए कि live conversation of nigar azim, you will get the live conversation video of nigar azim। आप आसानी से देख सकते हैं। मैं आप ये आप पर डिपेंड करता है, आप देख भी सकते हैं, नहीं भी देख सकते हैं। कोई मज, मतलब आपको ज़बरदस्ती मैं नहीं बोल रही हूँ कि नहीं देखिए, मतलब एक तरह से मज़ा ही कुछ और होता है। जिस चैप्टर के, जिस कहानी को आप पढ़ते हैं, जिस चैप्टर को पढ़ते हैं, उसके लिखने वाले का इमेज देख लेते हैं ना, तो उसका मज़ा ही कुछ और था। अच्छा, ये मतलब इस चैप्टर को लिखी है, एक अलग ही मज़ा होता है। तो ये आप पर डिपेंड करता है, देखिए या फिर नहीं देखिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन nigar azim के बारे में तो आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन पूछ देता है। तो सबसे पहले हम लोग मुसन्निफ़ यानी कि nigar azim के बारे में जानेंगे कुछ डिटेल्स, और उसके बाद से हम लोग ashiyana नाम के इस चैप्टर और इस कहानी को बहुत ही अच्छे तरीके से समझेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले nigar azim के बारे में जानिए। इनका असल नाम यानी कि रियल नेम है मलिका मेहर निगार। क्या है? मलिका मेहर निगार। यह उर्दू दुनिया में मशहूर व मकबूल है। उर्दू दुनिया में ये काफ़ी मशहूर व मकबूल है, फेमस है, क्योंकि ये एक ख़ातून है, औरत है। और ये ये जब अफसाना लिखा करती है ना, तो इनके अफसानों में ख़ातून औरतों के जज्बात उभर कर सामने आते हैं, औरतों की फीलिंग्स ये समझती है, और इसीलिए मतलब nigar azim का जो है ना अफसाना और भी ज़्यादा फेमस हो गया, उसके साथ साथ ये भी फेमस हो गई, ठीक है। तो इनके मशहूर और मकबूल होने का ये भी एक रीज़न है। और उर्दू में इनका काफ़ी दिलचस्पी भी था nigar azim को। उर्दू के अलावा उन्होंने ड्राइंग, पेंटिंग, ड्राइंग और पेंटिंग में भी एमए किया है। उर्दू तो वो जानती ही थी, और उर्दू के अलावा उन्होंने ड्राइंग और पेंटिंग में भी एमए किया है, ठीक है। और उन्होंने सआदत हसन मंटू के अफसाना निगारी की तनक़ीदी जायज़ा पेश करके जामिया मिल्लिया इस्लामिया से पीएचडी की डिग्री हासिल की। देखिए, nigar azim जो है ना, सआदत हसन मंटू जो कि एक लेखक है, कहानी को लिखा करते हैं, अफसाने को लिखा करते हैं, ठीक है। तो उनकी अफसाना निगारी में मतलब तनकीदी जायज़ा ली, यानी कि सआदत हसन मंटू जब अफसाना लिखा करते हैं तो कहानी, यानी कि वो कहानी लिखा करते हैं तो उसमें क्या सही है और क्या गलत है। तनकीद का मतलब होता है खरे खोटे की पहचान करना। तो सआदत हसन मंटू जो कि एक लेखक है और वो जो कहानी लिखा करते हैं तो उसमें खरे खोटे की पहचान करके उनकी खूबियाँ और उनकी कमियाँ ज़ाहिर करके nigar azim जो है ना तनकीदी जायज़ा पेश की और वो लिख कर वो बता दी, पेश कर दी, ठीक है। और उसके बाद से जामिया मिल्लिया इस्लामिया से उन्होंने पीएचडी की डिग्री भी हासिल कर ली, ठीक है। आगे बढ़िए। हम्म, अफसानों का पहला मजमुआ यानी कि कहानी का पहला किताब का क्या नाम है? अक्स। nigar azim के पहले कहानी की किताब का नाम, जो सबसे पहले उन्हें उन्होंने कहानी का किताब लिखा उसका क्या नाम था? अक्स। याद रखिएगा, जो कि उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में प्रकाशित हो हुआ था, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछ देता है कि बताइए nigar azim का जो पहला अफसाना का मजमुआ था, पहला कहानी का किताब था जिसका नाम था अक्स, वो कब प्रकाशित हुआ? तो वो उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। ऑप्शन में दिया रहेगा, आप लोग टिक लगा कर आ जाइएगा। और दूसरा उनका मजमुआ यानी कि दूसरा कहानी का किताब का नाम है गहन, जो कि उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी को प्रकाशित किया गया, पब्लिश किया गया, ठीक है। याद रखिएगा, क्वेश्चन पूछ देता है। और बहादुर शाह ज़फ़र की शख्सियत और उनकी शायरी पर भी उनकी अहम तनकीदी किताब शाये हो चुके हैं। देखिए बहादुर शाह ज़फ़र, ठीक है, इनकी शख्सियत यानी कि उनके व्यक्तित्व, उनकी पर्सनालिटी की, उनके नेचर और उनकी शायरी, ठीक है, वो किस तरह की शायरी लिखा करते हैं, उनका तनकीदी किताब यानी कि बहादुर शाह ज़फ़र गोरी वो किस तरह के इंसान हैं, उनकी शख्सियत कैसी है और वो किस तरह की शायरी लिखा करते हैं, उनकी शायरी में क्या गलत है और क्या सही है, क्या खूबियाँ है और क्या कमियाँ हैं, इनको मतलब लिख कर उन्होंने एक किताब बनाई थी और वो भी प्रकाशित हो चुका है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, अगर पूछ दे क्वेश्चन में कि बताइए nigar azim ने किन की शख्सियत और उनकी शायरी पर भी अहम तनकीदी किताब शाये की है, तो वो था बहादुर, वो थे बहादुर शाह ज़फ़र, जिनके ऊपर जो है ना nigar azim किताब लिखी थी, उनकी शख्सियत और उनकी शायरी के ऊपर कि उस उनकी शायरी में क्या कमियाँ हैं और क्या खामी और क्या मतलब खूबियाँ हैं, तो ये ठीक है। और एक इनके सफ़रनामा का नाम है nigar azim के सफ़रनामा यानी कि यात्रा का किताब का नाम है गर्द आवारगी, याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछ सकता है कहीं से भी, अब जितना भी मैं आप लोगों को डिटेल्स बताई इसमें से कहीं से भी क्वेश्चन पूछेगा तो आप लोग हंड्रेड परसेंट सही लिख कर और टिक लगा कर आइएगा, ठीक है। जो चीज़ इंपॉर्टेंट दिया था nigar azim के बारे में वो सारा का सारा मैं लिख दी, ठीक है। निगार nigar azim की पैदाइश के बारे में नहीं दिया था कि nigar azim की पैदाइश कब और कहाँ हुई, उनका इंतकाल कब और कहाँ हुआ, इंतकाल तो अभी हुआ नहीं है, मतलब उनकी पैदाइश और कब और कहाँ हुई, तो ये दिया नहीं था आप लोगों के बुक में, तो एग्ज़ाम में क्वेश्चन पूछेगा भी नहीं, तो आप लोगों को पैदाइश याद नहीं करने की ज़रूरत है। जितना मैं बोर्ड पर लिख दी हूँ उतना ही याद कर लीजिएगा, एग्ज़ाम में क्वेश्चन है आराम से धड़ाधड़ लिख कर आ जाइएगा, ठीक है। अब चलिए ज़रा हम इस चैप्टर यानी कि ashiyana नाम के इस अफसाने को समझ लेते हैं। तो पहले ले लीजिए यहाँ तक फटाफट स्क्रीन शॉट।
अब चलिए ज़रा इस ashiyana नाम के अफसाने को समझिए। देखिए इसमें जितने भी किरदार हैं ना, कैरेक्टर जो कि इस कहानी में रोल प्ले कर रहे हैं, उन सभी का नाम मैं लिख दी हूँ। सबसे पहले तो इसमें जो मेन कैरेक्टर है, जो मेन रोल निभा रहे हैं, वो है बरकत अली। बरकत अली जो है ना, वो इस ashiyana नाम की कहानी के मेन कैरेक्टर है, याद रखिएगा, जो कि मेन रोल निभा रहे हैं। और बरकत अली की बीवी है ये ज़रीना, वाइफ है, ठीक है। क्या नाम है इनकी वाइफ का? ज़रीना। तो बरकत अली और ज़रीना ये हस्बैंड वाइफ रहते हैं, ठीक है। और ज़रीना जो है ना, ऐसा लग रहा है कि यही इस कहानी को लिखी है, मतलब nigar azim इस कहानी ashiyana नाम के अफसाने को इस तरह लिखी है कि लग रहा है कि ज़रीना ही लिख कर ये बताई है रियल लाइफ में, ठीक है। तो ज़रीना और बरकत अली की इसमें कहानी पेश की गई है। चलिए मैं आप लोगों को एकदम शुरू से बताती हूँ। देखिए ज़रीना ही, याद मत, ये मत भूलिएगा कि ज़रीना ही इस कहानी को बता रही है, ठीक है। तो ज़रीना और बरकत अली एक दूसरे के हस्बैंड वाइफ रहते हैं। इनका एक छोटा सा ashiyana रहता है, यानी कि घर रहता है। ashiyana यानी कि घर, याद रखिएगा। तो बरकत अली और ज़रीना का एक छोटा सा ashiyana रहता है, उसमें ये दोनों जो है ना खुशहाल ज़िंदगी बिताते हैं, ठीक है। और फिर इनका दो बच्चा होता है, एक बेटी होती है जिनका नाम है रुकैया और एक बेटा होता है जिसका नाम रहता है सिराज, ठीक है। रुकैया धीरे धीरे बड़ी होती है और उसको पढ़ा लिखा कर बरकत अली ज़रीना हस्बैंड वाइफ जो है, मतलब माता पिता रुकैया का शादी कर देते हैं और ये अपने ससुराल जाकर खुशहाल ज़िंदगी बिताती है, ठीक है। अब बच जाते हैं सिराज जो कि बेटे रहते हैं बरकत अली और ज़रीना का। तो सिराज को भी जो है ना ये दोनों जन पढ़ा लिखा कर बहुत ही अच्छे स्कूल में पढ़ाते हैं और पढ़ा लिखा कर सिराज का क्या हो जाता है, एक बेंगलोर में जॉब हो जाता है, ठीक है। कहाँ पर? बेंगलोर में। तो बेंगलोर में जॉब हो जाता है तो सिराज जाकर वहीं पर रहने लगते हैं, वहीं पर जॉब करते हैं और पैसा कमाते हैं और बरकत अली और ज़रीना अपनी अब्बू अम्मी को पैसे दिया करते हैं। तो फिर होता क्या है कि बरकत अली और ज़रीना जो है वो सिराज की शादी कर देते हैं, निकाह हो जाता है सिराज का। और उस लड़की का क्या नाम रहता है? इरफाना। सिराज और इरफाना का निकाह हो जाता है, शादी हो जाती है और इनके दो बच्चे भी हो जाते हैं, अदनान और फ़रहान। अदनान लगभग नौ बरस का हो जाता है और फ़रहान पाँच बरस का रहता है, ठीक है। और सिराज जो है अपने पूरे फैमिली को लेकर, अदनान, फरहान, इरफाना यानी कि अपने बीवी बच्चों को लेकर जो है ना बेंगलोर ही चला जाता है और वहीं पर जॉब करता है। अब एक छोटे से आशियाने में सिर्फ बरकत अली और ज़रीना बच जाते हैं, क्योंकि उनके जो दोनों बच्चे थे, एक तो एक बेटी थी, उनका निकाह कर दिए, शादी हो गया तो अपने ससुराल चली गई। एक बेटा था जिसका जॉब बेंगलोर में लगा था और वो अपने बीवी बच्चों को बेंगलोर में ही लेकर चला गया। अब इनका जो ashiyana था बरकत अली और ज़रीना का यानी कि घर था, वो सूना सूना हो गया, सिर्फ उसमें बरकत अली और ज़रीना ही रहते थे।
मतलब इनको ज़रीना को मतलब ऐसा महसूस होता था कि काश हमारे घर में भी कोई बच्चा रहता जिसको मैं खिलाती और हमारे घर में भी थोड़ी हलचल और शोर मची होती, मतलब चारों तरफ इनके घर में ना सन्नाटा ही रहता। तो एक दिन सिराज जो है अपनी अब्बू अम्मी को बुलाया, बोला मतलब जिद कर रहा था सिराज कि आ जाइए, बरकत अली और ज़रीना को कि आ जाइए मेरे घर, आप लोग बेंगलोर में ही रहिएगा मेरे ही पास, ठीक है। बहुत ज़्यादा ज़िद किया, ठीक है, सिराज अपनी अब्बू अम्मी को, नहीं आप लोग यहीं पर आइए, यहीं पर रहिएगा, बेंगलोर में ही रहिएगा। तो बरकत अली और ज़रीना जो है वो सोचे कि चलो बेटा बुला रहा है बेंगलोर वहाँ पर रहने के लिए, तो वहाँ पर चलते हैं, वहाँ पर हमारे पोता पोती भी है और हमारा बेटा और बहू भी है, वहाँ पर जाकर रहेंगे, थोड़ा शोर में रहेंगे तो टेंशन नहीं होगी। यहाँ पर घर पर है तो सन्नाटा है, एक छोटा सा हम लोग का ashiyana है और सन्नाटा है, यहाँ पर कुछ आ, आ, मतलब शोर है नहीं, बच्चे अच्छे है नहीं कि जिससे हम लोग मतलब मन बहला सके। तो चलो मतलब अपने बेटे और बहू के घर ही चलते हैं, वहाँ पर पोते पोते भी होंगे जो जिससे हम लोग बातें करेंगे, मन बहलेगा, ठीक है। तो बरकत अली और ज़रीना चले गए। वहाँ पर जाने के बाद उनको तो शुरू शुरू में बहुत मज़ा आया, ठीक है, बहुत ऐशो आराम की ज़िंदगी बसर कर रहे थे। सात फ्लोर पर जाना था, वो भी नहीं तो सीढ़ी से नहीं, लिफ्ट से जाना था, बहुत मज़ा आ रहा था। और पड़ोसी नाम का तो वहाँ पर कोई चीज़ ही नहीं था, कोई पड़ोसी ही नहीं था। अपने काम से काम रखो, कौन क्या कर रहा है इससे कोई मतलब नहीं है, बस अपना कमाओ और खाओ, अपने घर में ही रहो, ठीक है। तो बरकत अली और ज़रीना को अपने बेटे और बहू के घर जाकर खुशी महसूस हुई। शुरू शुरू में तो मज़ा आया, लेकिन जैसे ही दो तीन साल बीता, कुछ साल बीतते तो इनको मतलब वहाँ से मन भर गया। क्योंकि देखिए ऐसा किस क्यों हुआ था, बरकत अली और ज़रीना जो है ना अपने बेटे और बहू के घर गए थे ना, तो वहाँ पर इनके बेटे और बहू बरकत अली और ज़रीना को कुछ करने ही नहीं देते थे, यहाँ तक कि टेंशन भी नहीं लेने देते थे। ज़रीना कोई काम करने जाती तो उसकी जो बहू है इरफाना, वो बोलती कि माँ जी आप रहने दीजिए, आपका वक्त गया, अब हम लोगों का वक्त है, अब हम लोगों को आपकी खातिरदारी करने दीजिए, आप छोड़िए, आप रहने दीजिए, आप चुपचाप जाकर बैठिए, आप सिर्फ आराम कीजिए, ठीक है। तो इनकी जो बहू देखिए कितनी अच्छी थी, अपने आ, मतलब आ, क्या बोला जाता है, आ, सास सास ना बोला जाता है, तो अपनी सास को कोई भी काम करने नहीं देती थी। तो ज़रीना, यहाँ तक कि ज़रीना कुछ उनके घर में, उनके सिराज और इरफाना के घर में दो नौकर भी थे ना, तो ज़रीना उन नौकर को भी बताती थी कि तुम ऐसे मत करो, ऐसे ये काम करो, ऐसे बर्तन धो, ऐसे प्रेस करो, मतलब इस्त्री करो, ठीक है। तो इरफाना कहती रहने दीजिए माँ, आप मत, आप क्यों टेंशन ले रही हैं, मैं हूँ ना बताने के लिए, आप बिल्कुल भी टेंशन नहीं लीजिए, आप सिर्फ आराम कीजिए, ठीक है। और सिराज भी वही कहता कि तुम क्या करो माँ, आराम करो, अब तुम्हारा वक्त गया, अब तुम्हें आराम करने का वक्त है, इतना ज़्यादा टेंशन मत लो, ठीक है। और इरफाना जो है ब्रेड पर मक्खन लगा कर देती अपने सास ससुर को, बरकत अली और ज़रीना को। तो ज़रीना कहती कि रहने दे, रहने दो, इस बुढ़ापे में बीमारी कराओगी क्या, इतना ज़्यादा मक्खन लगा कर दे रही हो। तो इरफाना कहती रहने दीजिए अम्मी, आप ऐसा क्यों बात कर रही हैं, आपके दुश्मनों को भी खुदा इस तरह की बीमारी ना दे।
मैं तो आप लोगों को इसलिए ब्रेड पर मक्खन लगा कर दे रही हूँ कि मतलब आप इस बुढ़ापे में ताकत चाहिए होती है ताकि आप लोगों को ताकत मिल सके बीमारियों से लड़ने की, ठीक है। इस तरह कहकर जो है ना मतलब सिराज और इरफाना बहुत ज़्यादा खातिरदारी किए थे। मतलब ज़रीना और बरकत अली को कोई टेंशन नहीं लेना था। इरफाना जो है वो अपने अपने शौहर सिराज से कहती कि मैं जॉब करने के लिए जाऊंगी, मुझे जाने दीजिए। तो ज़रीना कहती कि ठीक है सिराज बेटा, इरफाना अगर जाना चाहती है जॉब करने तो जाओ, जाने दो उसको, मैं जो हूँ घर का काम कर लूँगी, ठीक है, मैं घर संभाल लूँगी, खाना वगैरह पका दूँगी, आखिर मैं घर में इसी तरह फ्री ही तो रहती हूँ, मैं बना खाना बना दूँगी। तो सिराज कहता नहीं, मैं इरफाना को नहीं जाने दूँगा, आप लोग यहाँ पर है, आपकी देखभाल कौन करेगा। और उसके बाद से बाहर का माहौल अच्छा नहीं है और गाड़ी वगैरह से आना जाना है तो कुछ भी हो सकता है, तो इरफाना जॉब करने नहीं जाएगी। मतलब ज़रीना किसी भी तरह एक ज़रिया ढूंढ रही थी कि किसी तरह उसको काम करने का ज़रिया मिल जाए और काम करने को मिल जाए ताकि उसका हाथ पैर चलता रहे। इस तरह ज़रीना बिना काम किए सिर्फ खाते और आराम करते हुए अपने आप में ही मतलब बीमारी जैसा महसूस करने लगी थी। तो दो साल में कोई भी ना उकता जाएगा, ठीक है। तो यही हुआ था बरकत अली और ज़रीना के साथ। उनको खाना था और आराम करना था, खाना था आराम करना था, और कोई काम ही नहीं करना था। यहाँ तक कि बोलना भी नहीं था, अपने बहू बेटे बहू से नहीं बोलना था, मतलब कोई काम करने के लिए टेंशन भी नहीं लेनी थी, बस खाना और आराम करना। ज़रीना पूरा उकता गई थी अपने बेटे और बहू के घर रहते रहते। तो एक दिन जो है ना बरकत अली खुद आकर बोले कि थक गया हूँ आराम करते करते और आ, मतलब अखबार पढ़ते पढ़ते, काश मैं यहाँ पर आने के बजाय, अपने बेटे बहू के घर आने के बजाय मैं कोई नौकरी या फिर कोई काम ढूंढ लेता। यहाँ पर तो ये हम लोगों का घर नहीं है ज़रीना, ये हम लोगों का घर नहीं है। ये अगर हम लोगों का घर रहता तो यहाँ पर हम लोगों की जिम्मेदारी होती, हम लोगों का हुक्म चलता। ये हम हमारे बेटे और बहू का घर है जहाँ पर सभी जिम्मेदारियाँ हमारे बेटे और बहू पर है, हमारे बेटे और बहू का हुक्म चलता है, ये हम लोगों का घर नहीं है। और बरकत अली ज़रीना से बोले क्या तुम मेरे वही पुराने वाले Ashiyana में चलोगी, हम लोग वही पुराना Ashiyana हम लोग बसाएंगे, वहीं पर तुम मेरे लिए चाय बनाना, खाना बनाना, भले ही दाल रोटी ही सही, लेकिन हम लोग एक साथ रहेंगे और हमारे पड़ोसी भी होंगे जो हमारी हाल चाल पूछेंगे और शाम का नज़ारा हम लोग देखेंगे, ठीक है। हम वही छोटे से Ashiyana को बसाना चाहते हैं। चलो वहाँ पर हम भले ही मैं छोटा सा कोई नौकरी ढूंढ लूँगा, लेकिन हम लोगों का वहाँ पर अपना घर होगा, अपना Ashiyana होगा, जहाँ पर सिर्फ हम लोगों का राज चलेगा, हम लोगों का हुक्म होगा, हमारी जिम्मेदारी होगी। ये तो बेटे और बहू का घर है जिसमें सिर्फ बेटे और बहू का हुक्म चल रहा है, लेकिन चलो हम लोग फिर से वही पुराने वाले Ashiyana को सजाते हैं, पुराने वाले Ashiyana को बनाते हैं, उसमें सिर्फ हम दोनों होंगे और तुम मेरे लिए चाय बनाना, और वहाँ उस घर पर, उस Ashiyana पर सिर्फ हम लोगों का हक होगा और किसी का नहीं, हमारी जिम्मेदारी होगी।
तो ये बात सुनकर ना ज़रीना बहुत ज़्यादा खुश हो गई, क्योंकि उनके दिल की बात जो है बरकत अली बोल दिए थे। और बरकत अली और ज़रीना वापस अपने पुराने वाले आशियाने में चले गए। और बेटे और बहू का क्या था, वो कभी भी आ जा सकते थे अपने बेटे और बहू के घर, लेकिन अपने पुराने वाले आशियाने को फिर से उन्होंने बसा लिया। और यहीं पर आप लोगों का ये कहानी ख़त्म होता है। लेकिन इस कहानी से सीख क्या मिलती है आप लोगों को कि ये जो ashiyana अपना घर होता है वो अपना ही होता है। आप अपने घर में जो चाहे वो कर सकते हैं, आपकी घर की अपने ऊपर जिम्मेदारी खुद की होती है, ठीक है। और जो पराया का घर होता है वो पराया का होता है, चाहे अपने बेटे और बहू का घर क्यों ना हो, उस पर उसी का हुक्म चलेगा। लेकिन आपका जो अपना घर है उस पर आपका राज चलता है, आपका हुक्म चलता है, आप जो चाहे जो मन चाहे वो कर सकते हैं। तो अपना घर अपना ashiyana अपना ही होता है, ठीक है। तो इसी के साथ आप लोगों का चैप्टर कंप्लीट होता है। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा और जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। और उसके बाद से क्या आप इस वीडियो को अपने पास ही रखेंगे, अब बंद कर कर रख देंगे मोबाइल? नहीं, इस वीडियो को शेयर भी कीजिए ताकि सभी स्टूडेंट के पास और जितने भी आप लोगों के पड़ोसी है, दोस्त हैं, उनके पास पहुंचे और वो भी इस वीडियो का लाभ उठा सके, ठीक है। और अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि मेरी रोज़ आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।